हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस चैनल पर हम सबसे पहले आपको टीवी सीरियल्स की अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं। अगर आप भी देखना चाहते हैं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर ले ताकि जो भी हम नया वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप हमारे वीडियो देख पाओ। सावी ईशा से शादी करने में अपनी अनिच्छा व्यक्त करती है और रजत भाग्यश्री से बात करते हुए अपनी भावना को दोहराता है। बाद में कार की सफ़ाई करते समय सावी पिछले दिन की घटनाओं पर हरिणी से फ़ोन पर चर्चा करती है। वह देखती है कि पाइप से पानी नहीं निकल रहा है और फिर अचानक यह बाहर निकलने लगता है, गलती से रजत पर गिर जाता है। इसके परिणामस्वरूप उनके बीच बहस होती है, लेकिन जब रजत को एक महत्वपूर्ण फोन आता है और वह उसे लेने के लिए निकल जाता है तो चीज़ें शांत हो जाती हैं। सावी तब देखती है कि सायशा रजत की कार का पीछा कर रही है, लेकिन भाग्यश्री बीच में आती है और उसे ले जाती है। घर पर भाग्यश्री तारा का अभिवादन करती है, जो उसे बताती है कि उसने फोन पर रजत के बारे में चर्चा करने के लिए रानी को नौकरी से निकाल दिया है। यह भाग्यश्री को चिंतित करता है, क्योंकि वह सोचती है कि वह इस समय एक नई नौकरानी कैसे ढूंढेगी। तारा तब बताती है कि उसके पास रजत के लिए एक संभावित साथी है, ममता, जो उसके भाई की बहन है। इस विचार से उत्साहित भाग्यश्री तारा से अपने पति के परिवार के साथ इस पर चर्चा करने के लिए कहती है। लता ईशा को फोन करती है, उत्साह से साझा करती है कि उसने शशांक नाम के सावी के लिए एक संभावित साथी ढूंढ लिया है। ईशा उसे आज शादी के समारोहों के लिए उसे आमंत्रित करने के लिए कहती है और लता सहमत हो जाती है। बाद में ईशा शांतनु को सूचित करती है कि शशांक सावी से मिलने आएगा। वह सहमत हो जाता है। भाग्यश्री रसोई में खाना बनाने में संघर्ष कर रही होती है जब उसे रजत का फोन आता है। वह उसे असली गुजराती खाना बनाने के लिए कहता है क्योंकि उसके घर दोपहर के भोजन के लिए मेहमान आ रहे हैं। इससे भाग्यश्री की स्थिति को संभालने की चिंता बढ़ जाती है। जब वह इस पर विचार करती है तो वह ईशा की नौकरानी कविता को देखती है। भाग्यश्री कविता को आमंत्रित करती है और जानती है कि ईशा ने उसे दस हज़ार रुपये और एक महीने की छुट्टी की पेशकश की है। पीछे नहीं रहना चाहती, भाग्यश्री बीस हज़ार रुपये और प्रति माह एक अतिरिक्त छुट्टी की पेशकश करती है। कविता को आज से उसके लिए काम करना शुरू करने के लिए राजी करती है। घर लौटने पर शांतनु द्वारा सभी को सूचित किया जाता है कि उससे मिलने के लिए एक संभावित विवाह प्रस्ताव आ रहा है। शुरू में अनिच्छुक शांतनु सभी को शशांक नाम के व्यक्ति से सिर्फ़ एक बार मिलने के लिए मना लेता है।
आखिरकार सावी सहमत हो जाता है। रजत घर वापस आता है और पाता है कि इस अवसर के लिए सब कुछ तैयार है। उसे अमन का फोन आता है जो उसे बताता है कि मेहमान अपनी गाड़ियां पार्क नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पार्किंग की जगह सावी के परिवार ने पहले ही आरक्षित कर ली है। रजत ईशा के पास जाता है और पार्किंग क्षेत्र के बारे में गर्मागर्म बहस करता है। ईशा उसे बताती है कि उन्होंने इसे पहले ही अपने महत्वपूर्ण मेहमानों के लिए आरक्षित कर लिया है जो आज आ रहे हैं। सावी भी इसमें शामिल हो जाता है और रजत से भिड़ जाता है। गुस्से में रजत सावी और ईशा दोनों का अपमान करता है और उन्हें घमंडी कहता है। सावी अपनी असफल शादी का जिक्र करके जवाब देता है। रजत का हाथ सावी की ओर बढ़ा हुआ है, लेकिन शुक्र है कि शशांक बीच में आता है और उसे याद दिलाता है कि महिलाओं के खिलाफ हिंसा एक अपराध है। रजत अनुचित टिप्पणियां करता है और फिर वहां से चला जाता है और पीछे ईशा की ओर से शशांक को अपने घर में आने का निमंत्रण छोड़ जाता है। बाद में रजत अमन से सावी और ईशा के व्यवहार के बारे में शिकायत करता है।